सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दवाईए घंटी का बटन जिससे आपको मिल सके हमारी नई रेस्पी सबसे पहले नमस्कार संगीतागरवाल.com पर आपका स्वागत है आईए आज हम लौकी के चटपटे टेस्टी कबाब बनाएंगे इसके लिए हमें जरुत पड़ेगी लौकी की जिसे हमने छील करके घिस लिया है बेशन की, सूजी की, आयल की, नीम्बू की, बारी कटी हरी मिर्च की, हल्दी की, लाल मिर्च पाउडर की, नमक की, जीरे की, गरम मसाले की, करी पत्ते की, राई की, बैकिंग सोडे की, हीन की और चीनी की, हमने सबसे पहले लौकी को एक बड़ी बाउल में कर लिया है, अब हम इसमें चोधाई चमश नमक मिलाएंगे, जिससे की लौकी अपना पानी छोड़ दे, और इसे अच्छे से मिला दंगे, अब हम इसे 5 मिनट के लिए रख दंगे, हमें 5 मिनट हो चुके हैं लौकी ने हलका हलका पानी छोड़ दिया है, अब हम इसे निचोड लगे, और एक दूसरे बरतन में रख लगे, हमने लौकी को निचोड करके थाली में कल दिया है, अब हम इसमें 2 बड़े चमश सूजी, चुथाई चमश हल्दी, चुथाई चमश लाल मिर्च पाउडर, चुथाई चमश गरम मसाला पाउडर, चुथाई चमश हीम, चुथाई चमश जीरा, चुटकी भर बैकिंग सोड़ा, चुथाई चमश नमत, एक चमश बारिक कटी हरी मिर्च, आधी चमश चीनी, आधी न और बेसन डाल करके इन सबको अच्छे से मिला लगे यहाँ पर हमने तीन बड़े चम्मच बेसन डाला है अगर कम लगेगा तो ओड डाल लगे अब हम इन सबको अच्छे से मिलाएंगे हमें इसमें पानी नहीं मिलाना है हमारा लौकी के कवाब बनाने का पेष्ट तयार है अब हम इसके रूल बनाएंगे हमने हाथों में और चलनी के उपर तेल लगा लिया है अब हम पेष्ट के कवाब बनाएंगे पेष्ट को हाथ में लेकर के रूल करेंगे इस तरीके से और इसे चलनी में रख देंगे और इसी तरीके से हम सभी रोल बना लगे हमने सभी पेश्ट के रोल बना लिए हैं अब हम इने पकाएंगे अब हम एक भगोने में दो गिलास पानी गरम होने रखांगे हमारा पानी खोलने लगा है अब हम रोल बाली चलनी इसके उपर रखांगे और इसे एक दूसरी थाली से ढख देंगे अब हम इसे 20 से 25 मिनट तक मीडियम गैस पर पकाएंगे हमें 20 मिनट हो चुके हैं अब हम गैस को बन कर देंगे और थाली को हटाएंगे अब हम चाको की मदद से कबाब को चैक करंगे ये बिल्कुल तयार है चाको पर बिल्कुल चिपक कर नहीं आए अब हम इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे हमारे लौकी के कबाब ठंडे हो चुके हैं अब हम इन्हें काटेंगे हमने सभी कबाब काट लिये हैं अब हम इन्हें फ्राई करंगे हमने एक पैन को गरम कर लिया है अब हम इसमें दो बड़े चमच रिफाइंड डाले डालेंगे हमारा तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें आदा चमच राई आदा चमच घीर चोथाई चम्मचीन, बारिक कटी हरी मिर्च, चोथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और करी पत्ता डालगे अब हम इसमें कटे हुए लोकी के कवाब डालगे अब हम इसके उपर से चोथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, बिल्कुल जराता सा नमक और निम्पू का रख डाल करके इसको अच्छे से चलाएंगे हमेने मीडियम गैस पर दो से तीन मिनट तक पताना है हमारे कम तेल के बने हुए लोकी के कवाब तयार है यह आपको कैसे लगे यह हमें जरूर बताईएगा और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूमे चैनल थाल प मैं सब्सक्तना है झाल झाल